Good morning, unique education centre पर आपका स्वागत है। कोई भी पेपर देने जाओ, कोई भी पेपर देने जाओ, उसमें आता है जीएस। जीएस कहीं से भी कुछ भी आ सकता है, तो बड़ा कन्फ्यूजन होता है कि कहाँ से तैयार करें, कहाँ से छोड़ें। तो जीएस का कोई और छोर नहीं है, ये महासागर है। बस इसमें से अपने काम की चीज़ें आप निकाल लो, पूरा जीएस आप तैयार नहीं कर सकते। और काम की चीज़ें आप तभी निकाल सकते हो जब आप बार बार प्रैक्टिस सेट करो या फिर ऐसे सेट को ढूंढो जहाँ पर क्वेश्चन के भरमार हो, उन सबको पढ़ डालो, क्वेश्चन वहीं से बार बार रिपीट होते हैं। पूरे विश्व का जीएस आपको नहीं पढ़ना है, आपको उन्हीं क्वेश्चनों को बार बार ढूंढ के पढ़ना है जो बार बार पूछे जाते हैं। तो ऐसे ही मैं दस क्वेश्चनों का सेट लाया हूँ, साइंस के हैं ये। एक बार आप टेस्ट दीजिए, और यही टेस्ट नहीं, आप कोशिश किया करिए बार बार टेस्ट देने से, थोड़ा सा साइंस पढ़ के किताब से पढ़ने के बाद टेस्ट देने की कोशिश किया करो। जितना टेस्ट दोगे उतना ही निखार आएगा जीएस में, क्योंकि जीएस में क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं और वही क्वेश्चन बार बार रिपीट होते रहते हैं। आपको अलग से नहीं पढ़ना है, बस आपको उन क्वेश्चनों को पहचानना है जो बार बार पेपर में पूछे जाते हैं, उनका आप अलग से नोट्स ही बना डालो, फिर देखो जीएस में नंबर अपने आप सुधरने लगेगा। तो इसका एक ही इलाज है कि आप बार बार टेस्ट दो, खुद से प्रैक्टिस सेट खरीद लो घर पर, वहाँ टेस्ट दो, और अगर चैनल पर अपलोड हो रहे हैं चैनल पर भी दो। तो इस चैनल पर ढेर सारे टेस्ट अपलोड कर दिए गए हैं और, और टेस्ट अपलोड किए भी जाएंगे जो आपके पेपर के हिसाब से जो क्वेश्चन बार बार मिलते हैं उनको मैं ढूंढ ढूंढ कर यहाँ पर अपलोड करता हूँ। तो अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और आपके तैयारी के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए फिर देख लेते हैं। और दस क्वेश्चनों का सेट है, कोशिश करिए कि आपका पूरा सही हो जाए। अगर नहीं भी सही होगा तो कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट टाइम जो टेस्ट अपलोड होगा उसमें आपका पूरा सही हो। चलिए फिर पूरे ध्यान से एकाग्र मन से आप टेस्ट देखिए और कोशिश करिए जितना आपका सही हो आप कमेंट बॉक्स में अपना नंबर लिख के जरूर बताएं। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन ध्यान से देखें आप। क्वेश्चन है, जिस सम-, संवेष्टन प्रौद्योगिकी के कारण हरित क्रांति आई उसका मुख्य अंग क्या थे? जो भारत में हरित क्रांति आई आप जानते हैं उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में आया था। तो ये जो हरित क्रांति भारत में आया था इसका मुख्य अंग क्या था? पहला ऑप्शन ध्यान से पढ़ेंगे, आपके पेपर के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। और पहली चीज़ जो मैं आपको बताया था, बताया हूँ कि ये उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में आई थी, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना, कभी-कभी सन भी पूछता है। दूसरी बात, तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद आया था। चौथी बात और बताऊं, चलिए क्वेश्चन देख लीजिए फिर बताता हूँ। क्वेश्चन है जनशक्ति, मतलब क्वेश्चन है यहाँ पर कि जिस संवे-, संवेष्टन प्रौद्योगिकी के कारण हरित क्रांति आई थी उसके प्रमुख अंग क्या थे? तो पहला ऑप्शन है जनशक्ति, यांत्रिक कृषि उपकरण और विद्युत, पहला ऑप्शन है। दूसरा फसल प्रतिमान में परिवर्तन, औद्योगिकरण और रासायनिक उर्वरक। तीसरा ऑप्शन है सिंचाई, जैव रासायनिक उर्वरक और अत्यधिक अधिक उत्पादन करने वाले बीजों की किस्में। चौथा ऑप्शन है विद्युत सिंचाई और शुष्क खेती का चलन। बहुत ही सटीकता से हैं ये, बहुत नज़दीकी की ऑप्शंस हैं, इसलिए बहुत ध्यान से सोचिए और सोचिए कि आपको क्या बताया गया था हरित क्रांति के बारे में, और नहीं बताया गया तो आज हम आंसर आपको बताएंगे, दिमाग में बैठा लीजिएगा ताकि नेक्स्ट टाइम गलती ना हो। क्वेश्चन ध्यान से देख लिए होंगे आप, आंसर सोचिए फिर हम आंसर बताते हैं आपको। चलिए आप सोच लिए होंगे, हम आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन, यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, सिंचाई, जैव रासायनिक उर्वरक और अधिक उत्पादन करने वाले बीजों की किस्में। दरअसल भारत में, दरअसल विश्व में जो हरित क्रांति आई थी वो आई थी 1940 के आसपास, और जो भारत में आई थी वो आई थी उन्नीस सौ छाछठ के आसपास, और जो भारत में आई थी वो तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद आई थी। भारत में लाने का, विश्व में जो हरित क्रांति लाने का श्रेय जाता है वो नॉर्मन बोरलाग को जाता है, इसलिए उन्हीं के नाम पर बोरलाग पुरस्कार भी शुरू किया गया था। और भारत में जो हरित क्रांति लाने का श्रेय दिया जाता है वो दिया जाता है M S Swaminathan. M S Swaminathan को भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है और नॉर्मन बोरलाग को विश्व में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। हरित क्रांति के दौरान सबसे ज़्यादा लाभ जिस फसल को हुआ था वो था गेहूं और धान, ये भी आप याद रखेंगे। हरित क्रांति का सबसे ज़्यादा लाभ जो मिला था वो मिला था पंजाब और हरियाणा को, ये भी आप याद रखेंगे। कुछ यूपी को भी मिला था, लेकिन पंजाब और हरियाणा को सबसे ज़्यादा मिला था। अब लाभ हरित क्रांति में क्या था, सरकार ने सिंचाई के लिए सिंचाई फ्री किया था उस टाइम, और सिंचाई के लिए बहुत सारे नलकूप और नलकूप लगाने के लिए फ्री में सस्ते दामों पर उपलब्ध करवाया सरकार ने। जैव रासायनिक उर्वरक उपलब्ध करवाया सरकार ने सस्ते दामों पर, और अधिक उत्पादन करने वाले बीजों को, जिनको मॉडिफाइड बीज कह सकते हो आप, संक्रमित संकर बीज कह सकते हो, जिसे हाइब्रिड बोलते हैं, हाइब्रिड बीजों को उपलब्ध करवाया। तो कई चीज़ें थीं, इसलिए हरित क्रांति भारत में आ सकी। जबकि उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ के पहले भारत में लोग भूखों भूख से मर जाते थे, भारत को खाने का अनाज नहीं था। उस हरित क्रांति आने के बाद भारत ने अनाज बेचना शुरू कर दिया, इतना फ़ायदा हुआ था। तो कई चीज़ें हैं, उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ के बाद बहुत बदलाव हुआ। और विश्व में हरित क्रांति के जनक नॉर्मन बोरलाग, जो कि मैक्सिको के थे, वास्तव में अमेरिकी नागरिकता ले रखे थे, और भारत में एम एस स्वामीनाथन, ये भी याद रखेंगे। इन्हीं की तरह एक आदमी और भी हैं जो भारत में बहुत जाने जाते हैं, उनका नाम है डॉक्टर वर्गीज कुरियन। वो भारत में दुग्ध क्रांति के जन्मदाता माने जाते हैं, अमूल दूध के संस्थापक माने जाते हैं। ये सब चीज़ें आप याद रखेंगे, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के लिए। और यहाँ पर से क्वेश्चन बनते रहते हैं। जैसा कि हमने बताया कि जीएस का कोई और छोर नहीं है, इसलिए आपको बार-बार टेस्ट देना ही पड़ेगा अगर आप अपनी तैयारी वास्तव में कर रहे हैं। और अगर वैसे तैयारी कर रहे हैं तो कोई बात ही नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आशा करते हैं कि ये क्वेश्चन आपका जरूर सही रहा हुआ होगा।
क्वेश्चन ध्यान से देखें आप। क्वेश्चन है, ताम्र डिस्क की डिस्क में एक छेद है, इस डिस्क को गर्म किया जाए तो छेद का आकार कैसा हो जाएगा? बढ़ता है, घटता है, उतना ही रहता है, पहले बढ़ता है और फिर घटता है। सोचें, उसके बाद हम इसको अच्छे से आपको समझा के बताएंगे यहाँ पर क्या आंसर हो सकता है। सोचिए आप। चलिए आप सोच लिए होंगे, हम आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, डिस्क का छेद का आकार बढ़ता है। ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को। जैसे मान लीजिए तांबे का एक डिस्क मीन्स गोला होता है, अब यहाँ पर छेद है, जब आप इसे गर्म करेंगे ना तो इस छेद का आकार घटेगा नहीं, बढ़ेगा। नहीं तो आप देखो, आप तवे पे रोटी बनाते हो, कभी-कभी तवे में छेद हो जाता है, जो पुराना तवा होता है, तो रोटियां जल जाती हैं। अगर गर्म करने से छेद का आकार घटता तो क्या होता, जो छोटा-छोटा छेद बंद हो जाता गर्म तवे पर, लेकिन ऐसा नहीं होता है, फैलाव बाहर की तरफ होता है, तरफ होता है, अतः इसका आकार बढ़ता रहता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिवता परिघटना की खोज किसने की थी? काफ़ी सरल क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन है मैडम क्यूरी ने, दूसरा ऑप्शन है जे जे थॉम्सन ने, तीसरा ऑप्शन है रॉन्टजन ने, चौथा ऑप्शन है बैकरेल ने। चार ऑप्शन है, सोचें, बचपन से पढ़ते आए होंगे रेडियो एक्टिवता के बारे में, ये तो गलत नहीं होना चाहिए आपसे। चलिए सोच लिए होंगे, हम आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, बैकरल ने, हेनरी बैकरल ने रेडियो एक्टिव रेडियो एक्टिवता की परिघटना की खोज की थी। बैकरल ने ही बताया था कि कुछ प्रकृति में कुछ भारी तत्व हैं जो हल्के होने के लिए अपने अंदर से कुछ किरणें स्वतः निकालते हैं, इन्हें अल्फा, बीटा और गामा किरणें कहते हैं। तो उन्होंने ही कहा था कि रेडियो एक्टिवता परिघटना क्या है कि इसमें से कुछ किरणें निकलती रहती हैं। अब इन्होंने ही इसके बारे में बताया था, इसलिए इन किरणों को रेडियो एक्टिवता परिघटना वाली जो किरणें निकलती हैं अल्फा बीटा गामा को बैकरल किरणें भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। कहीं अगर रेडियो एक्टिवता अल्फा बीटा गामा किरणों का अन्य नाम पूछ ले तो आप लिख सकते हो बैकरल किरणें भी कहा जाता है, क्योंकि इसकी खोज हेनरी बैकरल ने किया था। तो इसको आप याद रखेंगे। और अगर टॉमसन की बात करें तो आप जानते हो इलेक्ट्रॉन की खोज किया था इन्होंने, रॉन्टजन एक्स किरणों की खोज किया था इन्होंने, तो ये आप चीज़ें आप जानते हो। रेडियम पे अपक्रिया के बारे में क्यूरी ने बताया था, तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ध्यान से देखें। क्वेश्चन है, औद्योगिक बहिस्राव द्वारा किए जाने वाले जल प्रदूषण को रोकने के लिए निम्नलिखित में से कौन से अपतृण को उपयोगी पाया गया है? ऑप्शन है पार्थेनियम, ऑप्शन दूसरा है हाथी घास हाथी घास, और ऑप्शन तीसरा है जलखुम्भी, और ऑप्शन चौथा है इनमें से कोई नहीं। सोचें, औद्योगिक बहिस्राव अभी बता रहे हैं आपको, इसका अर्थ भी बता रहे हैं, थोड़ा आप आंसर सोच लीजिए। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन सी सही है, जलखुम्भी। जलखुम्भी को दरअसल यहाँ पूछ कह रहा है औद्योगिक बहिस्राव मतलब फैक्ट्रियों से जो कचरा निकलता है वो जाके जल में मिलता है, तो जल को प्रदूषण को रोकने के लिए, जल को ज़्यादा प्रदूषित न होने दिया जाए, इसको रोकने के लिए इनमें से कौन सा चारों में से ज़्यादा उपयोगी था जल प्रदूषण को रोकने के लिए? तो पार्थेनियम, हाथी घास जिसे हाथी चारा के नाम से भी जाना जाता है, और जलखुम्भी। तो जलखुम्भी ज़्यादा उपयोगी है औद्योगिक कचड़ों को रोकने के लिए, तो ऑप्शन सी सही है, याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन देखें आप ध्यान से। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस उच्चतम ऊष्मीय मान रखती है? किस गैस का मान उच्चतम, मतलब किस गैस में उच्चतम ऊष्मीय मान होता है, उच्चतम ऊष्मा होता है? पहला ऑप्शन है प्राकृतिक गैस में, दूसरा ऑप्शन है भाप अंगार गैस में, तीसरा ऑप्शन है कोयले, कोयला के गैस में, चौथा ऑप्शन है इंडेन गैस में। सोचें किसमें सबसे ज़्यादा ऊष्मीय मान होता है, सबसे ज़्यादा गर्मी होती है। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, प्राकृतिक गैस में। प्राकृतिक गैस के कई फायदे हैं। एक तो इसका ऊष्मीय मान सबसे उच्च, उच्चतम होता है, दूसरा इसमें प्रदूषण बहुत कम होता है, और एक चीज़ जानते रहिएगा, जिस गैस में जितना ज़्यादा नीला कलर, नीला रंग होता है, नीला कलर होता है, वो उस गैस का ऊष्मीय मान उतना ही ज़्यादा होता है, मतलब उस गैस में गर्मी उतना ज़्यादा होती है। यही कारण है कि तारों का रंग देखकर वैज्ञानिक लोग अनुमान लगाते हैं कि तारा नया है कि पुराना है, क्योंकि जिन तारों का रंग नीला होगा उन तारों में गर्मी बहुत ज़्यादा होगी, इसका मतलब वो तारे अभी नए हैं, वो अभी बनना शुरू किए हैं, गर्म हो रहे हैं। और जिन तारों का रंग लाल होगा, इसका मतलब क्या है कि उनमें गर्मी कम हो रही है, वो बुझने की कगार पर हैं। आप मोमबत्ती ले लें, मोमबत्ती वाला, मोमबत्ती की लौ में ऐसे जो लौ बनेगा तो बीच वाले भाग में नीला होगा, ऊपर लाल होता जाएगा, फिर काला हो जाएगा। तो लाल भाग काले भाग में गर्मी कम होती है, नीले भाग में गर्मी सबसे ज़्यादा होती है। आपके यहाँ पर जो गैस होता है, गैस का रंग देखें नीले कलर में जलती है। अगर वो लाल कलर में जल रही तो उससे धुआँ निकलेगा, राख निकलेगा और गर्मी ज़्यादा नहीं निकलेगा, खाना पकने में टाइम लगेगा। लेकिन अगर वही नीले रंग का निकल रहा है तो बहुत जल्दी खाना पकेगा, क्योंकि उसमें उष्मा ज़्यादा होगी और उसमें धुआँ नहीं होगा। तो ऑप्शन यहाँ पर प्राकृतिक गैस होगा, प्राकृतिक गैस ही हमारे यहाँ यूज होता है, तो ऑप्शन ए सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है, इनसेट टू कहाँ से प्रक्षेपित की प्रमोचित किया गया? ये आपके जनरल नॉलेज पे क्वेश्चन है, अगर आप सुने होंगे तो आंसर लगा लेंगे, आशा करते हैं कि लगा लोगे, लेकिन चलिए देख लेते हैं। क्वेश्चन है कि इनसेट टू कहाँ से प्रक्षेपित किया गया था, प्रमोचित किया गया था? बैकानूर, कौरू, श्रीहरिकोटा, चांदीपुर। सोचें चारों ऑप्शन में से कहाँ से प्रक्षेपित किया गया था इनसेट टू। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है। आशा करते कि आप सही किए होंगे, लेकिन मुझे जहाँ तक लग रहा है कि पंचानवे परसेंट लोगों का सही नहीं हुआ होगा। मैं बताता हूँ इसके बारे में। इनसेट टू जो है एक उपग्रह है, प्रक्षेपण उपग्रह है, मतलब प्रक्षेपित किया गया था भारत की तरफ, भारत का ही है लेकिन किसी दूसरे देश से हमने प्रक्षेपित कराया। तो अगर दूसरे देश से प्रक्षेपित कराया तो ऑप्शन सी कैंसिल हो जाएगा क्योंकि श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में है। ऑप्शन डी कैंसिल हो जाएगा क्योंकि चांदीपुर उड़ीसा में है, क्योंकि हमने दूसरे देश से करवाया है। बैकानूर नहीं होगा, यहाँ पर ऑप्शन बैकानूर कहाँ है? बैकानूर रूस में है, बैकानूर से हमने नहीं करवाया है। कौरू प्रक्षेपण यान से करवाया है। तो कौरू प्रक्षेपण स्थान आप सुने होंगे, ये है जैसे आप देखे होंगे अमेरिका महाद्वीप, तो ये दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप, एक मिनट हम आपको बताते हैं। दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप ऐसे बनता है, ये एक मिनट सॉरी, ये दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में यहाँ ब्राज़ील मिलेगा आपको, यहाँ पर मिलेगा फ्रेंच गुयाना, एक स्थान है, देश है। तो फ्रेंच गुयाना ये फ्रांस का उपनिवेश है, फ्रांस का इस पे कब्जा है। तो इस फ्रेंच गुयाना से एक स्थान से कौरू प्रक्षेपण यान है और फ्रांस के कब्जे के द्वारा, फ्रांस कहाँ है? यूरोप में है। तो यहाँ से करवाता है फ्रांस कौरू प्रक्षेपण यान। तो ये पड़ेगा आपको दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में। आप दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का फोटो मानचित्र खोल के देख सकते हो। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही होगा। कई चीज़ें आपको बताई गई वो इंपॉर्टेंट है। श्रीकोटा, श्रीहरिकोटा से भी प्रक्षेपित किया जाता है जो कि भारत में है, भारत के आंध्र प्रदेश में है, और चांदीपुर से भी किया जाता है जो कि उड़ीसा में है, और बैकानूर से भी किया जाता है जो कि रूस में है, और कौरू कहाँ है? ये फ्रेंच गुयाना में है। तो इसको आप याद रखेंगे, चारों इंपॉर्टेंट है, आपके जनरल साइंस के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए कई फैक्ट यहाँ थे, इसलिए बताना जरूरी था, याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ध्यान से देखें आप। क्वेश्चन है, नीचे दिए गए ईंधन में से किसमें सर्वाधिक उष्मीय मान है? थोड़ा ध्यान लगाएं आप। पहला ऑप्शन है कोक में, दूसरा ऑप्शन है पत्थर का कोयला में, तीसरा ऑप्शन है लकड़ी में, चौथा ऑप्शन है प्राकृतिक गैस में। थोड़ा ध्यान से सोच के आंसर बताएंगे, गलत नहीं होना चाहिए। कुछ यहाँ फैक्ट है हम आपको बताते हैं पहले, लेकिन आप सोच लीजिए। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, ऑप्शन डी सही है। सर्वाधिक उष्मीय मान प्राकृतिक गैस में होता है। अभी जस्ट ऊपर हम लोग इसको पढ़ चुके हैं, लेकिन एक चीज़ आपको यहाँ बताना जरूरी है, वो ये है कि ये कोक क्या होता है। कोक क्या होता है? लकड़ी को, लकड़ी को इसको जलाते हैं और ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में इसको जलाते हैं, तो ऑक्सीजन नहीं होता तो ये ज़्यादा जलता नहीं है, तो ये कोयले के रूप में बदलता है, इसीलिए इसको कोक कहते हैं। तो याद रखेंगे, कोक बनाया जाता है लकड़ी से। और पत्थर का कोयला कहने का मतलब ये है, ज़मीन से जो कोयला निकलता है उसी की बात की जा रही है। और लकड़ी, लकड़ी जो जलाते हैं वो, और प्राकृतिक गैस, तो सबसे ज़्यादा कभी भी क्वेश्चन आए तो आंसर आपका प्राकृतिक गैस हमेशा ऊपर रहेगा। और एक चीज़ और बताएँ, जिसमें रंग नीला होगा उसी का उसमें मान सबसे ज़्यादा होगा, ये भी आप याद रखेंगे। कभी-कभी तारों से क्वेश्चन पूछता है, कभी किसी से भी क्वेश्चन पूछे, अगर उसका रंग नीला है तो उसमें मान उसमें सबसे ज़्यादा होगा। ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। चलते हैं नेक्स्ट पर। क्वेश्चन ध्यान से देखिए, कई बार ये पूछा जा चुका है, गलत नहीं होना चाहिए। सागर में बहते हिमखंड के द्रव्यमान के कुल दस भागों में से कितना जल के ऊपर होगा? आप देखते होंगे बर्फ के टुकड़े पानी में तैरते रहते हैं, तो कितना अंदर रहता है, कितना बाहर रहता है। तो कह रहा है कितना भाग बाहर रहेगा, ऊपर रहता है। एक भाग, दो भाग, चार भाग, छह भाग। सोचें, काफ़ी सरल क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए गलत नहीं होना चाहिए। यही हम कहते हैं क्वेश्चन बार बार बहुत सारा नहीं पढ़ना है, जो क्वेश्चन बार बार रिपीटेड होते हैं उन्हीं को आप याद कर डालो, आपके बहुत सारे सही होने लगेंगे अपने आप। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन पहला सही है, एक भाग ऊपर होता है और दसवां भाग तक नीचे होता है। एक बटा दस करके आता है कि कितना भाग ऊपर होता है, तो दस भाग में से एक भाग ऊपर होता है, बाकी भाग नीचे होता है। तो याद रखेंगे, कई बार क्वेश्चन आ चुका है, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन देखें आप ध्यान से। क्वेश्चन है, चंद्रमा पर क्या नहीं होने के कारण वहाँ किसी प्रकार का जीवन नहीं है? नाइट्रोजन, गंधक, ऑक्सीजन, जल। सोचें। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन डी सही होगा, जल। आप कुछ दिन पहले सुने होंगे कि चंद्रमा पर जल की खोज हुई है और वो भारत ने ही किया है, ये बात सही है। लेकिन वो जो खोज हुई है वो ये बता रहे हैं कि बहुत सालों पहले चंद्रमा पर जल था, ये कहना चाहते हैं। दूसरी बात, अगर चंद्रमा पर जल होगा तभी वहाँ पेड़ पौधे होंगे, अगर पेड़ पौधे वहाँ आ जाएँगे तो ऑक्सीजन तो अपने आप आ जाएगा, वो पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण करके ऑक्सीजन पैदा कर लेंगे। आप सुने होंगे कि पृथ्वी जब अस्तित्व में आया था, पृथ्वी पर जब जीवन आया था, तब पृथ्वी पर ऑक्सीजन नहीं था, ये आप सुने होंगे। क्वेश्चन आता है कि पृथ्वी पर जब जीवन था तो क्या उस समय ऑक्सीजन था? तो ऑप्शन आंसर होता है नहीं। यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड का भरमार था और यहाँ पर बड़ी मात्रा में वनस्पतियाँ आई, वनस्पतियों ने प्रकाश संश्लेषण करके बहुत सारा ऑक्सीजन भर दिया। तो पृथ्वी पर जीवन के समय यहाँ ऑक्सीजन नहीं था, ये बात आप याद रखें। तो उसी तरह चंद्रमा पर जीवन नहीं है, इसका मुख्य कारण ये है कि वहाँ जल नहीं है। तो ऑप्शन डी सही होगा, याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमने पीछे जो बताया उसको आप याद रखेंगे, वो क्वेश्चन आ चुका है कि क्या पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति जब हुई थी तो क्या उस समय ऑक्सीजन था? तो नहीं था, उसको याद रखेंगे। अगर क्वेश्चन आए अब भी तब भी गलत नहीं होना चाहिए। उसके बाद की वनस्पतियों ने आया, वनस्पतियाँ ने आकर बहुत दिनों तक वर्षा हुई, उसके बाद वनस्पतियाँ एक कोशिकीय जीव अमीबा आए, बहुत सारे जीव आए जो जिनकी कोशिकाएँ ऑक्सीकारक नहीं थी, वे अभिक्रिया के द्वारा जीवन जीती थी। तो प्रकाश संश्लेषण से बहुत सारा ऑक्सीजन पर्यावरण में भरा, इसको आप याद रखेंगे। चलते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोशिश करिए कि गलत ना हो। नाभिकीय रिएक्टर में कौन सा ईंधन काम करता है? कोयला, यूरेनियम, रेडियम, डीजल। बहुत सरल क्वेश्चन है। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन दूसरा सही है, बी यूरेनियम। नाभिकीय रिएक्टर में यूरेनियम का उपयोग करते हैं और यूरेनियम के विखंडन के द्वारा ऊर्जा प्राप्त किया जाता है और इसको नियंत्रित रिएक्टर में जो अपक्रिया होती है उसको नियंत्रित करने के लिए कैडमियम की छड़ों का उपयोग करते हैं, ये आप याद रखेंगे। दूसरा न्यूट्रॉन का उपयोग करते हैं, ये भी याद रखेंगे क्योंकि ये मंदक का काम करते हैं, न्यूट्रॉन को रोक लेते हैं, सॉरी ये कैडमियम छड़ न्यूट्रॉन को रोक लेते हैं, उनकी गति को रोकते हैं। तीसरा भारी जल का भी उपयोग करते हैं, ये भी आप याद रखेंगे, ये भी न्यूट्रॉन मंदक के रूप में काम करते हैं। तो कई चीज़ें इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ और बताएं, ये जो भारी जल है इसकी खोज यूरे और बासवन वासवर्न ने वासवर्न ने 1932 में किया था, ये भी याद रखेंगे, भारी जल की खोज। तो कई चीज़ें आपको बताए हैं और यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, याद रखेंगे। और इसी के साथ ही वीडियो कंप्लीट होता है। आशा करते हैं आपका ढेर सारा सही होगा। अगर आप चैनल पे नए हैं और आपको लग रहा है कि आपको जानकारी मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उन लोगों के पास भी शेयर कर दें जो तैयारी कर रहे हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहिए।